पहली से एक फिट्ट कलास के बच्चों के लिए आज हम शुरू कर रहे हैं चप्टर आपका पहला पार्ट है यहां के लोग से ढ़िता के लोगों में जो वीरता, साहश और संगर्ष हैं ये हमने कहीं से खरीदा नहीं हमें विराशत में मिला हैं यहां के वीरों की वीरता का लोहा पूरी दुनिया मानती हैं मात्र गुमी की रक्षा करने के लिए हमारे जवान हस्ते हस्ते अपना बलेदान करते हैं यह पार्ट मह भारत कालिन राजा भरत के बच्पन की वीरता के उधार्ण से बालकों को वीरता शंगर्ष और कठिन परिस्तितियों में अभी कष्ट सहन करके आगे बढ़ते रहने का संदेश देता हैं हमारी जो कवीता है इसका सार अभी मैंने आपको बताया अभी इसका जो फ़श्ट पेरा है इस पेरे में कवी कहता है इस कवीता के माध्यम से कवी हमें कह रहा है कि हम भारत के जो लोग हैं दुश्यंद के प्रतापी पुत्र भरत की तरह बलशाली हैं हम भरत की तरह ही शेरों के बच्चों के साथ खेलने का साहस रखते हैं संसार में कोई भी देश हमारे देश भारत का मुकाबला नहीं कर सकता हमारे देश से बढ़कर भारत भूवी पर हमारे देश से बढ़कर हमारे सामने और हमारे हिसाब से इस संसार में कोई भी देश नहीं है इस मिट्टी में जो पैदा होना हमारे लिए बड़े ही सोभाग्य की बात है हमें शाहस और वीरता जो हैं ये गोन अपने पूर्वजों से सौगात के रूप में विराशत में मिले हैं दूसरा पैरा बड़ी बड़ी ज्वालाओं से इसके माध्यम से कभी कह रहा है कि भारत के छोटे छोटे बच्चे बहुत ही वीर और बलशाली हैं छोटी छोटी चिंगारी मिलके बहुत बड़ी ज्वाला बन सकती हैं तो अगर हमारे छोटे छोटे बालक मिल जाएं तो बहुत बड़ी कठिनायों से ताकत कोई भी अगर श्रमिश्या हो तो उसका मुकाबला कर सकते हैं उसी प्रकार हमारे छोटे छोटे जो बच्चे हैं बहुत ही ताकतवर हैं हम कठिन शंगर्ष करके सफलता पाते हैं हम कभी भी अंगारों पे दहकते हैं तो और फूलों के समान खिलके महकते भी हैं हम अपने देश की खातिर शाम से जीते हैं और मरते हैं संसार का कोई भी देश हमारे देश का मुकाबला नहीं कर सकता हमारा जो तीसरा पैरा है इसमें कहा गया है हमें दुश्मन जब भी ललकारता हैं युद्ध भूमी में हम लोग सत्रू को अपना साहस दिखाते हैं भारत के वीरों ने हमेशा गोली हो या तीर अपने शीने पे खाए हैं पीठ में कभी नहीं हमारे मैदान जब भी हमारे जवान जब भी मैदान में उतरते हैं तो दुनिया जो है आश्य चकित रह जाती हैं हम सदियों से इतिहास के पन्नों में अपना नाम करते आए हैं अपनी मात्र भूमी के लिए 12 महिनों त्याग और बलिदान हम लोग रख सकते हैं इस भारत भूमी की खानों में सदा हीरे और अमुल्य रत्न पैदा हुए हैं यहां जो हैं कवी ने हीरे और अमुल्य रत्न हमारे वीरों के लिए इन शब्दों का प्रियोग किया हैं इस मित्ती में हमेशा देश भक्तों ने जन्म लिया हैं सारे संसार में कोई भी देश हमारे देश का मुकाबला नहीं कर सकता और इस कवीता का आखरी पैरा उसमें बच्चों को यह बताया गया हैं इस पैरे में कवी कह रहा हैं कि हमारी जो भारत भूमी हैं वो जन्म भूमी अर्थात माता हैं जो हमें प्राणों से भी अधिक प्यारी हैं इसकी सावधानी और साहसे रक्षा करने की जिम्मेदारी केवल जो हमारे जवान बॉर्डर पे खड़े हैं उनकी ही नहीं हम लोग इस मित्ती में पैदा हुए हैं तो इसकी रक्षा करने की जो जिम्मेदारी हैं हम लोगों की भी उतनी ही बनती हैं हम खूब परिश्रम करने का शंकल्प लेते हैं और हमारे देश की रक्षा की प्रगत्ती करने की कठिन जो परिक्षा है उसमें हम लोग सफल भी कई बार हुए हैं और दुआ करते हैं कि आगे भी हम लोग सफल होंगे हमने अपनी जो मा का दूद पिया है उसकी सौगंद खाके कहते हैं कि हम अपने देश की रक्षा के लिए हर समय तत पर रहेंगे हम इस छोटी उम्र में ही परिश्रम और बलिदान करना जान ले अर्थार देश सेवा का जो परिचे हैं इस पाट के माध्यम से बच्चों को समझाने की कोशिश की गई है कि ये जो हमारे देश के जवान हैं वहां तक पहुँचे हैं और हम लोगों के लिए जो हर समय हर पल अपने परिवार को छोड़ के आगे आये रहते हैं वो कोई केवल उनकी नोकरी ही नहीं उनके लिए मात्रभूमी का जज़वा भी है और ये हर चोटे बच्चे में भी होना चाहिए क्योंकि मात्रभूमी जो हैं वो सबसे बड़ी होती है और इस पाट के माध्यम से आपको यही कह रही हूँ कि आप भी बड़े होके अपनी मात्रभुमी की शेवा में समर्पित हों कभी का यही उद्देश्य है ठीक है बेटा आज का ये जो चेप्टर मैंने अभी आपको पढ़ाया है इसके क्युश्चन आंस्वर आप लोग सुन्दर राइटिंग में हाँ कोई बच्चा जल्दी कर सकता है तो करें नहीं तो कम से कम ये एक पार्ट आप लोग तीन दिन में आराम से सहज रूप से कर सकते हैं और अगर आपको लगे कि इसमें कहीं भी आपको कोई शमश्या हो रही है तो आप मम्मी पापा की मदल ले सकते हैं और फिर भी problem solve ना हो तो आप जब चाहें call करके पूछ सकते हैं Thank you बच्चा